जितना ज्यादा रोकोगे उतना ज्यादा दौड़ूंगा।
हमारे देश की राजनीति खेल की प्रतिभाओं का गला किस तरह घोट देती है, इस बात को दर्शाती है बुधिया सिंह बोर्न टू रन नामक फिल्म। यह बुधिया नामक धावक की कहानी है जिसने महज 5 साल की उम्र में 65 किलोमीटर की दौड़ 47 डिग्री तापमान में 7 घंटे 2 मिनट में पूरी कर रिकॉर्ड बनाया था। कहानी बुधिया नामक बच्चे से प्रेरित है। उड़ीसा में रहने वाले बुधिया को उसकी मां गरीबी के कारण महज 800 रुपए में बेच देती है। ये बात जब जूडो प्रशिक्षक बिरंची को पता चलती है तो बुधिया को अपने पास वह ले आता है। बुधिया की दौड़ने की क्षमता से Biranchi दंग रह जाता है। 5 साल की उम्र में वह marathon दौड़ पूरी कर लेता है। Biranchi का सपना है कि बुधिया 2016 के ओलंपिक में हिस्सा ले। बुधिया की लोकप्रियता देख मामले को राजनीतिक रंग दे दिया जाता है। कुछ संस्थाएं आपत्ति लेती हैं कि बुधिया को इतनी कम उम्र में दौड़ाना बच्चे के साथ अन्याय है। बुधिया के दौड़ने पर प्रतिबंध लगा दिया जाता है। बुधिया इस समय 16 वर्ष का है, लेकिन प्रतिबंध अभी भी कायम है। दर्शकों के आगे बुधिया की कहानी लाकर फिल्म इस प्रतिबंध को हटाने का पुरजोर समर्थन करती है।
और आपके सारे सवालों का जवाब बुधिया 70 किलोमीटर दौड़ के देगा।
बुधिया की कहानी वास्तविकता के निकट रखी गई है और उसकी कहानी दिल को छू जाती है। बुधिया को चमत्कारी बालक न दिखाते हुए दर्शाया गया है कि उसने कड़े परिश्रम के जरिए इतनी कम उम्र में यह कारनामा दिखाया है। पहले हाफ में जहां बुधिया के उत्थान की गाथा है, तो दूसरे हाफ में दिखाया गया है कि किस तरह राजनीति की अमरबेल बुधिया नामक छोटे पौधे को लील जाती है। स्क्रिप्ट बांध कर रखती है और दर्शकों के आगे कई सवाल उछालती है। क्या बुधिया की प्रतिभा को पहचाना नहीं गया? क्या खिलाड़ियों की प्रतिभाओं का गला इसी तरह हमारे देश में घोटा जाता है और इसी कारण हम खेलों में फिसड्डी हैं। वंडर बॉय के बारे में पीटी उषा और नारायण मूर्ति ने भी बात की है और उनके ओरिजिनल फुटेज का इस्तेमाल फिल्म को धार देता है।
बोलो बुधिया, सुबह से क्या किया बेटा?
हगा और भगा।
निर्देशक सोमेन्द्र पाढ़ी ने बुधिया की कहानी बेहद खूबसूरती के साथ पर्दे पर उतारी है। बुधिया और Biranchi के रिश्ते को इमोशनल टच के साथ दर्शाया है। राजनीतिक और सामाजिक परिस्थितियां किस तरह से एक बच्चे के भविष्य के साथ खिलवाड़ करती है, इसे फिल्म में उन्होंने उभारा है। फिल्म को थोड़ा और बेहतर बनाया जा सकता था, लेकिन संभवतः सोमेंद्र के आगे बजट आड़े आ गया होगा। बुधिया के साथ पिछले 10 वर्ष में क्या हुआ यह जानने की उत्सुकता रहती है, लेकिन फिल्म में इस बारे में ज्यादा बात नहीं की गई है। बुधिया की पुरी से भुवनेश्वर वाली दौड़ वाले दृश्यों में सोमेंद्र आपको असहज कर देते हैं।
हमारे देश ने आज तक एक भी marathon प्लेयर प्रोड्यूस नहीं किया।
कलाकारों के अभिनय ने फिल्म को विश्वसनीयता प्रदान की है। इस वर्ष अलीगढ़ में अपने अभिनय से दिल जीतने वाले मनोज बाजपेयी का बुधिया सिंह में भी अभिनय देखने लायक है। जमीन से जुड़े एक सकारात्मक कोच की भूमिका को उन्होंने बखूबी जिया है। उनके किरदार ने फिल्म को गहराई दी है। मयूर पाटोले तो बिल्कुल 5 वर्षीय बुधिया ही लगा है, एक ऐसा बच्चा जो खुद नहीं जानता कि वह क्या कारनामे कर रहा है और किस तरह उसका करियर लोगों ने चौपट कर दिया। तिलोत्तमा शोम, छाया कदम, श्रुति मराठे का अभिनय भी देखने लायक है।
और भागेगा और कर लेगा।
हाँ हाँ।
Budhia Singh born to run दर्शकों तक अपनी बात पहुंचाने में सफल है। फिल्म का मकसद तो तब सफल हो जाए जब बुधिया की खेलों की दुनिया में वापसी हो। यह फिल्म जरूर देखी जानी चाहिए। इस फिल्म को मैं 5 में से 3.5 स्टार देता हूं।